हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC WiFi study पर। आइए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। आज की इस क्लास में 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले ट्रिपल सी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक अवश्य देखें और जो भी साथी क्लास में आ चुके हैं आप सभी एक बार शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएँ। आप सभी अपने मॉक टेस्ट हमारी वेबसाइट www.cccwifistudy.com पर कर सकते हैं। वहां पर बहुत सारे मॉक टेस्ट आप सभी के लिए अवेलेबल हैं और वहां से आप Previous Paper भी पढ़ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज का सबसे पहला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है। यहाँ पर आप सभी बताएंगे Libreoffice को किसने डेवलप किया। कई बार आपके एग्जाम में ये सवाल होता है कि Libreoffice को किसने बनाया, तो यहाँ पर कौन सा करेक्ट आंसर होगा? Libreoffice को किसने डेवलप किया? आंसर आपका होगा ऑप्शन बी मार्को वरीज। आपको ध्यान रखना है, ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फेसबुक को किसने बनाया या फेसबुक को किसने डेवलप किया, या फिर ऐसे पूछ सकते हैं कि फेसबुक के फाउंडर कौन हैं। तो आपको पता है यहाँ पर हो जाएगा मार्क जुकरबर्ग, ये फेसबुक के फाउंडर हैं, मार्क जुकरबर्ग। ठीक है, बिल गेट्स की बात करें तो बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर हैं और जेफ बेजोस की बात करें तो अमेजॉन के फाउंडर हैं जेफ बेजोस। अगला सवाल है निम्न में किस सोशल मीडिया का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता है? कौन सी सोशल मीडिया का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता है? ऑप्शन है ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम और लिंक्डइन। अब आप सभी जल्दी से बताएंगे इसमें कौन सा सही जवाब हो जाएगा। किस सोशल मीडिया का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता है? इसमें सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी फेसबुक। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपको बताना है पिन का पूरा नाम क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होता है? पिन का फुल फॉर्म क्या होता है? Personal identification number. Option हमारा ए हो जाएगा, पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, ये पिन का फुल फॉर्म होता है। अगला प्रश्न है ईमेल में यूजर नेम और डोमेन नेम को अलग करने के लिए एट द रेट सिंबल का इस्तेमाल किया जाता है। ईमेल में यूजर नेम और डोमेन नेम को अलग करने के लिए एट द रेट का इस्तेमाल होता है। देखिए ईमेल में दो पार्ट्स होते हैं, एक आपका यूजर नेम होता है फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट आपका डोमेन नेम होता है। तो ये आपका ट्रू होगा, ऑप्शन पहला करेक्ट होगा। यू आर आई का अर्थ क्या होता है? यू आर आई का फुल फॉर्म आप सभी बताएंगे, इसमें कौन सा सही जवाब हो जाएगा।
तो यहाँ पर क्या होगा? यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर, ऑप्शन हमारा पहला यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर, इसका फुल फॉर्म होता है यूआरआई का। अगला सवाल है पीपीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? पीपीएफ का फुल फॉर्म आप लोग बताएंगे। पीपीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? पब्लिक प्रोविडेंट फंड हो जाएगा, ऑप्शन पहला करेक्ट होगा, पब्लिक प्रोविडेंट फंड। अगला सवाल है इलेक्ट्रॉनिक मेल भेजने और प्राप्त करने के लिए क्या आवश्यक है? इलेक्ट्रॉनिक मेल भेजने और प्राप्त करने के लिए क्या आवश्यक है? Internet, email account, web server या ईमेल प्रोग्राम। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए? आपके पास ईमेल अकाउंट होना चाहिए, है ना। ऑप्शन हमारा यहाँ पे भी होगा email account. Question number ten कहता है सी विजिल ऐप किससे संबंधित है? सी विजिल ऐप का संबंध किससे है? टूरिज्म, इलेक्शन कमीशन, रेलवे या फिर नन ऑफ these. यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा इलेक्शन कमीशन, ठीक है। अगला सवाल है पीएनआर क्या दर्शाता है? पीएनआर क्या दर्शाता है? यहाँ पर होगा क्या, ठीक है। पीएनआर क्या दर्शाता है? What does PNR stand for? तो इसका फुल फॉर्म है, यहाँ पर आपसे पूछा है, पीएनआर का मतलब होता है पैसेंजर नेम रिकॉर्ड, ऑप्शन पहला हो जाएगा पैसेंजर नेम रिकॉर्ड। एक टेबल का आकार उस टेबल में मौजूद टेक्स्ट की मात्रा पर निर्भर करता है, यानी एक टेबल के अंदर जितना टेक्स्ट होगा उसी के हिसाब से उसका साइज भी सेट हो जाएगा। तो यहाँ पर ट्रू होगा ऑप्शन पहला, एक टेबल का आकार उस टेबल में मौजूद टेक्स्ट की मात्रा पर निर्भर करता है, एकदम सही है। अगला सवाल है यूसी ब्राउजर किस देश ने बनाया? यूसी ब्राउजर किस देश ने बनाया या यूसी ब्राउजर किस देश का है, ऐसा भी सवाल हो सकता है। यूसी ब्राउजर किस देश का है? तो इसमें सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर डी, चाइना, ठीक है, ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है Libreoffice में डोनेट टू Libreoffice कमांड किस मेनू में होता है? डोनेट टू Libreoffice की कमांड आपको किस मेनू में मिलती है? फाइल, टूल्स, हेल्प या फिर एडिट मेनू।
देखिए Libreoffice में donate to Libreoffice command कहाँ मिलेगी, और ये सवाल आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, तो आपको ध्यान रखना है डोनेट टू Libreoffice आपको मिलेगा हेल्प मेनू के अंदर। ठीक है, हेल्प मेनू के अंदर मिलेगा। चलिए हम यहाँ पर आपको थोड़ा सा Writer में लेकर चलते हैं और एक बार दिखा देते हैं कि हेल्प मेनू में और कौन-कौन सी कमांड है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि यहाँ से कई सारे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। तो हेल्प मेनू के अंदर कुछ और इम्पोर्टेंट कमांड्स होती हैं जो आपके एग्जाम में आ सकती हैं, उनको भी डिस्कस कर लेते हैं, इसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए यहाँ पर आपके सामने Libreoffice Writer open हो चुका है और आपको आना है हेल्प मेनू के अंदर। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं हेल्प मेनू आपके सामने है। जब आप हेल्प मेनू पर आते हैं, यहाँ पर क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो Libreoffice हेल्प आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर Libreoffice हेल्प आपको नज़र आ रहा होगा जब आप यहाँ क्लिक करते हैं। थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाते हैं। देखिए Libreoffice हेल्प यहाँ पर आ गया, इसकी शॉर्टकट की F1 होती है। दूसरा एक तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, देखो व्हाट्स दिस है ना, ये ऑप्शन भी आपको यहीं पर मिलता है। यूजर गाइड्स का ऑप्शन मिलता है, show tip of the day का ऑप्शन मिलता है, बट ये उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर ये सवाल आपसे नहीं पूछा जाएगा। एक तो आपके लिए हेल्प इंपॉर्टेंट है, दूसरा गेट हेल्प ऑनलाइन का ऑप्शन कहाँ होता है, ये आ सकता है एग्जाम में, तो ये हेल्प मेनू के अंदर होता है। अगला इंपॉर्टेंट है सेंड फीडबैक। अगर आपसे हो सकता है ये सवाल पूछते हैं कि सेंड फीडबैक की कमांड कहाँ मिलती है, तो हेल्प मेनू के अंदर होती है। रीस्टार्ट इन सेफ मोड, ये भी आपको हेल्प मेनू में ही मिलेगा। इसके बाद में देखिए डोनेट टू Libreoffice जो आपसे पूछा गया है यहाँ पर, डोनेट टू Libreoffice ये भी आपका हेल्प मेनू में ही होता है। और क्या पूछ सकते हैं यहाँ पर, लाइसेंस इंफॉर्मेशन पूछ सकते हैं कहाँ पर होता है, और चेक फॉर अपडेट्स कहाँ पर होता है, एंड अबाउट Libreoffice कहाँ पर होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कमांड हैं जो आपके एग्जाम में हो सकता है कि आपसे पूछ ली जाएं, तो इन्हें भी आपको याद रखना है। और चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर आपके पास पीसी है तो आप उसमें ये सारे मेनू एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है, कि किस मेनू के अंदर कौन-कौन सी कमांड होती है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हो जाएगा हेल्प। अगला देखिएगा क्रिप्टोग्राफी क्या है, what is cryptography. Message block करना, डाटा को डिलीट करना, डाटा को इनक्रिप्ट या डिक्रिप्ट करना, और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर कौन सा सही आंसर है?
ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा डाटा को एनक्रिप्ट करना या डिक्रिप्ट करना ही क्रिप्टोग्राफी कहलाता है, ठीक है? ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। आईसीटी स्टैंड्स फॉर, आईसीटी का फुल फॉर्म क्या होता है? आईसीटीसी का मत, आईसीटी का मतलब होता है information and communication technology. Information and communication technology ये फुल फॉर्म होता है आईसीटी का। Libreoffice Calc में कॉलम की अधिकतम चौड़ाई कितनी होती है? कॉलम की मैक्सिमम चौड़ाई पूछी है कितनी होती है, तो कौन सा यहाँ पे सही आंसर होगा? 39.37 इंच होती है, याद रखना है, ये आपकी मैक्सिमम चौड़ाई होती है 39.37 इंच, ठीक है। बाय डिफॉल्ट 0.89 इंच होता है। अगला सवाल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर पूछा है निम्न में से एटीएम कार्ड में कौन सा नहीं होता है? आपके एटीएम कार्ड या डेबिट कार्ड पर कौन सा नहीं होता है? CVV, PIN, ATM card number और नन ऑफ these. इसमें से आपके एटीएम कार्ड पर कौन सा नहीं होता है? तो देखिए यहाँ पर आपके एटीएम कार्ड पर कौन सा नहीं होता है, ऑप्शन बी पिन हो जाएगा। आपके एटीएम कार्ड पर सीवीवी नंबर भी होता है, बैक साइड में आप देखेंगे एटीएम कार्ड नंबर भी होता है, बट जो एटीएम का पिन होता है वो कार्ड पर नहीं होता है। ये पिन गोपनीय होता है जो आपको याद रखना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा बी। Libreoffice में किस टेबल, Libreoffice में किस टैब में रूलर की कमांड होती है, यानी किस मेनू के अंदर आपको रूलर की कमांड मिलती है Libreoffice में? तो यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन बी हो जाएगा व्यू मेनू के अंदर। Libreoffice में व्यू मेनू के अंदर आपको रूलर की कमांड मिलती है। चलिए हम आपको दिखा देते हैं। व्यू मेनू में आना है आपको और यहाँ पर देखिए व्यू मेनू में भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट कमांड हैं जिनके बारे में हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए। जैसे व्यू मेनू के अंदर ही आपको नॉर्मल, यहाँ से नॉर्मल व्यू में आप देख सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट को और यहाँ से वेब लेआउट व्यू में देख सकते हैं। यहाँ पर यूजर इंटरफेस होता है, आप चेंज भी कर सकते हैं, अलग-अलग इंटरफेस भी यहाँ पर आपको मिलते हैं Libreoffice के अंदर। तो जो ठीक लगता है आपको वो इंटरफेस आप यूज कर सकते हैं। यहाँ से टूल बार को आप हाइड या अनहाइड कर सकते हैं, यहाँ से स्टेटस बार को हाइड या अनहाइड कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर आपको रूलर्स का कमांड मिल जाता है। जब आप यहाँ पर आते हैं तो कुछ सब कमांड आपको और देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा कंट्रोल शिफ्ट आर, ये शॉर्टकट की भी दी गई है रूलर के लिए, यानी अगर आप कंट्रोल शिफ्ट आर प्रेस कर देते हैं तब भी आपका रूलर हाइड हो जाएगा और अगर हाइड है तो शो हो जाएगा। या व्यू मेनू में आकर के आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। नीचे आप देखेंगे वर्टिकल रूलर दिया गया है, आप चाहें तो इसे भी ऑन कर सकते हैं तो वर्टिकल रूरल भी आपका शो हो जाएगा। तो ये कमांड कहाँ मिलेगी? व्यू मेनू के अंदर। इसी प्रकार से स्क्रॉल बार भी आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हाइड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार दी गई है, इसके बाद में वर्टिकल, सॉरी यहाँ पर आपको आना है स्क्रॉल बार में और वर्टिकल स्क्रॉल बार दी गई है। इसके बाद देखेंगे तो नीचे यहाँ पर आपको मिल रहा है grid and helpline. Grid and helplines के अंदर डिस्प्ले ग्रिड, आप ग्रिड को डिस्प्ले कर सकते हैं, snap to grid, formatting mark, control F ten इसकी शॉर्टकट की होती है। तो ये कई सारे कमांड हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पर कुछ और आप नीचे देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर देखो जूम के लिए सबसे लास्ट में है और यहाँ पर पूछते हैं, कई बार ये पूछते हैं कि इसमें कौन सा जूम नहीं है। तो देखो यहाँ पर एक तो इंटायर पेज, आप इंटायर पेज का जूम कर सकते हैं। पेज विथ आपका जितना पेज चौड़ा है उतना जूम हो जाएगा। ऑप्टिमल व्यू में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर 50, 75, 100, 150 और उसके बाद 200 के यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो जैसे कई बार ऐसा होता है कि Libreoffice में 130 परसेंट का जूम यहाँ पर नहीं मिलता है, इस मेनू के अंदर ऐसा कुछ पूछ सकते हैं। तो याद रखना है यहाँ पर 50, 75, 100, 150 और 200 के ही ऑप्शन होते हैं। बाकी पता है मैक्सिमम तो आप कितना कर सकते हैं Libreoffice Writer में 600 कर सकते हैं और मिनिमम 20 परसेंट कर सकते हैं। यहाँ से फुल स्क्रीन कर सकते हैं, कंट्रोल शिफ्ट जे इस्तेमाल कर सकते हैं। नेविगेटर या फाइव होता है, ठीक है। स्टाइल्स के लिए एफ इलेवन होता है, साइड बार के लिए कंट्रोल या फाइव होता है। तो ये चीज़ें तो हमने ऑलरेडी आपको Libreoffice के जो क्लास दिए हैं उनमें पढ़ाई हैं। आप लोग Libreoffice नाम की प्लेलिस्ट से ये क्लास देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर तो आपका ऑप्शन बी है। अगला देखिएगा, एक यूआरएल में अधिकतम कितने करेक्टर हो सकते हैं? एक यूआरएल में अधिकतम कितने करेक्टर हो सकते हैं? ऑप्शन सी है 2048, ठीक है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल, आउटलुक किस कंपनी का है? मींस आउटलुक किसका है? एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, इंटेल या फिर नन ऑफ these. अब बताइए किसका है आउटलुक? किसका है? माइक्रोसॉफ्ट का है। Option number B, Outlook Microsoft का है। एक ईमेल क्लाइंट प्रोग्राम है, आउटलुक सॉफ्टवेयर है, ईमेल क्लाइंट याद रखना है। यूपीआई कब लॉन्च किया गया? यूपीआई को कब लॉन्च किया गया? आंसर क्या हो जाएगा? 2016 में, ठीक है, ऑप्शन बी। Libreoffice में डबल अंडरलाइन के लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं? Libreoffice में डबल अंडरलाइन करना है अगर आपको तो कौन सी शॉर्टकट के इस्तेमाल करेंगे? आपने कुछ लिखा और आप उसमें डबल अंडरलाइन लगाना चाहते हैं तो कंट्रोल you के बजाय कंट्रोल डी आपको क्लिक कर देना है। देखिए Libreoffice के अंदर अगर आपने कुछ टाइप किया, जैसे हमने यहाँ ट्रिपल सी नोट्स टाइप कर देते हैं और इसको थोड़ा सा साइज हम बड़ा कर देते हैं यहाँ से, ताकि आपको दिख जाए सही से। देखिए साइज को हमने बड़ा कर दिया है, बोल्ड भी कर देते हैं। अब इसके नीचे क्या करना है, हमें डबल अंडरलाइन लगानी है, तो हम सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल के साथ में डी प्रेस कर देंगे। अब आप देख रहे होंगे यहाँ पर दो लाइनें आ चुकी हैं, मीन्स डबल अंडरलाइन हो गई है। हटाना है, फिर से आप वही प्रेस कर देंगे, कंट्रोल डी हट जाएगा। सिंगल यूज करनी है, कंट्रोल you आप प्रेस करेंगे तो सिंगल लाइन आएगी और कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो डबल लाइन आ जाएगी। तो यहाँ पे हो जाएगा कंट्रोल डी। अगला देखो, विदेश से पैसा मंगाने के लिए किस कोड का इस्तेमाल करना होता है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वैसे अधिकांश एग्जाम में आपके पूछ लेते हैं। विदेश से पैसा मंगाना है या आपको भेजना है तो स्विफ्ट कोड का इस्तेमाल करना होता है, है ना, स्विफ्ट कोड का इस्तेमाल आपको करना होता है। Calc में किसी संख्या को जीरो से विभाजित करने पर क्या रिजल्ट आता है? Calc में अगर किसी संख्या को आप जीरो से विभाजित करेंगे तो आंसर क्या होगा? जीरो से विभाजित करने पर आंसर क्या होगा? हैश डिव का एरर आपको देखने को मिलेगा, ऑप्शन पहला करेक्ट है। Libreoffice Writer में स्टेटस बार में कौन सा प्रदर्शित नहीं होता है? स्टेटस बार में कौन सा डिस्प्ले नहीं होता है? कुल वर्ड, यानी कितने आपने वर्ड लिखे हैं, वर्तमान पृष्ठ संख्या, कौन सा करंट में आपका पेज है, और कंप्यूटर का नाम, इसमें से कोई नहीं। तो स्टेटस बार में क्या डिस्प्ले नहीं होता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, कंप्यूटर का नाम वहां पर डिस्प्ले नहीं होता है। चलिए आपको दिखा भी देते हैं। जब आप Libreoffice Writer में आते हैं तो यहाँ पर देखिए, हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं स्टेटस बार, तो शायद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा स्टेटस बार सबसे लास्ट में होता है, जैसा कि यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये आपका स्टेटस बार है। तो एक तो यहाँ पर देखो पेज वन ऑफ वन का मतलब क्या है कि भाई अभी आप पेज नंबर वन पे हैं और इसमें पेज वन ही है। जैसे अगर मान लिया चार पांच पेज होते तो होता यहाँ पर पेज वन ऑफ फोर, यानी फोर में पहले पेज पर आप हैं, तो यहाँ पर तो वन ऑफ वन दिखा रहा है। तो इसमें क्या नहीं होता है, कंप्यूटर का नाम डिस्प्ले नहीं होता है, बाकी पेज के बारे में बताया जाता है। दूसरा, कितने वर्ड आपने लिखे हैं, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं दो वर्ड हैं, नाइन करेक्टर हैं, तो कितने वर्ड, कितने शब्द हैं और कितने करेक्टर हैं। डिफ़ॉल्ट पेज स्टाइल कौन सा है, English कौन सी लगी है, English यूएसए डिफ़ॉल्ट रहती है, ध्यान रखना है। ये सवाल भी एग्जाम में पूछ लेते हैं। तो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज Libreoffice में English यूएसए ही होता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा और आपको ध्यान रखना है। बाकी यहाँ पर जूम के लिए भी आ, स्टेटस बार पर ही आपको मिल जाते हैं। तो कंप्यूटर का नाम यहाँ पर डिस्प्ले नहीं होता है। याहू मेल में अधिकतम कितनी बड़ी फाइल को आप जोड़ सकते हैं? याहू मेल में अगर आप कोई फाइल को अटैच करना चाहते हैं तो वो फाइल कितनी बड़ी आप जोड़ सकते हैं? मैक्सिमम साइज 25 एमबी तक आप जोड़ सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। और यही आप जीमेल में भी, अगर जीमेल में भी कोई फाइल अटैच करना चाहते हैं तो 25 एमबी तक कर सकते हैं। डिजी लॉकर में अधिकतम कुल कितना स्पेस आपको दिया जाता है?
कितना स्पेस आपको मिलता है डिजी लॉकर में? तो वन जीबी का स्पेस आपको मिलेगा, ठीक है। Calc स्प्रेडशीट में एक सेल में कितने करेक्टर आ सकते हैं? Calc स्प्रेडशीट में एक सेल में कितने करेक्टर हो सकते हैं? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बत्तीस हजार पाँच सौ सड़सठ। अगला देखो, निम्न में से कौन सा भिन्न है, यानी कौन सा अलग है? चार ऑप्शन है, इसमें से कौन सा अलग है? ऑपरेटिंग सिस्टम, कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर। कौन सा अलग है आपको ये बताना है। देखिए ये आप देखोगे कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर ये सब क्या है? लैंग्वेज ट्रांसलेटर है। बट ऑपरेटिंग सिस्टम आपका एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाए हो जाएगा, यही आपका भिन्न है, यही आपका अलग है। Libreoffice में कुल कितनी भाषाएं हैं? कुल कितनी भाषाएं हैं Libreoffice के अंदर? तो सही जवाब यहाँ पर होगा ऑप्शन बी फिफ्टीन, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आज की क्लास बस यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ आप सभी को क्लास पसंद आई होगी और जिन बच्चों का आज एग्जाम होने वाला है आप सभी को हमारी तरफ से best of luck, all the best. मुझे उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छा करेंगे और जो भी प्रश्न आपको आपके एग्जाम में याद रहें आप अपने प्रश्न हमें अवश्य भेजें। प्रश्न आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं nine four five double two double nine four three six पर, या फिर मेल कर सकते हैं info dot triple C wifi study at Gmail dot com पर। इसके अलावा आप चाहें तो हमें अपने प्रश्न इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी भेज सकते हैं। फेसबुक और इंस्टाग्राम आईडी है ट्रिपल सी वाईफाई स्टडी। चलिए क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं और अगली क्लास होगी शाम को आठ बजकर तीस मिनट पर, तो सभी बच्चे आठ तीस पर क्लास से जुड़ेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you for watching.